सबसे बड़ा जो गिश्यू है स्मार्ट मीटर में जो जम्मू सहर में लग रहे हैं जिसमें विभीन तरीके की लोगों को अवी तक उसकी रहता है कि इसमें स्मार्ट मीटर का सही है गलत है क्या है सबसे पहले तो मैं बताऊंगा स्मार्ट मीटर ना केवल जम्मू कस्मीर में लग रहे हैं स्मार्ट मीटर पूरे इंडिया में लगने जा रहे हैं किसी भी स्टेट की बात करें वहां सबीजे के स्मार्ट मीटर लग रहे हैं उसी का एक पार्ट जम्मू कस्मीर में भी स्मार्ट मीटर का है स्मार्ट मीटर जो है एक डिजिटल मीटर से थोड़ा सा हटके है कनेक्टिविटी के साथ में है और स्मार्ट मीटर क्यों लगाया जा रहा है स्मार्ट मीटर लगाने का मेन उद्दे से कंज्यूमर को ही एंपावर करना है पहले जब डिजिटल मीटर या ओर्डिनरी मीटर होता है उस मीटर में जो रीडिंग आती है उस रीडिंग के लिए वहाँ पर विजिली विवाग का या जेबी डियसल का एंपलोई जाता है उसको रीडिंग को लेता है नोट करता है वो अपलोड कर जाती है उसके अकोर्डिंग बिल जनरेट किया जाता है कि smart meter के आने के बाद में, smart meter totally network connected है, जो कि आपके mobile पे भी देख सकते हो, portal पे देख सकते हो, जो bill भी जनरेट होगा, वो totally automatic जनरेट होगा, जितना consumer ने consume किया है, उसके according ही जनरेट है, तो इस से consumer का empowerment है, उसके अलावा एग्रिगेट टेक्निकल और कॉमर्शिल लोसेज जो होगा उन लोसेज को भी कम किया जाएगा जो गोवर्मेंट अब इंडिया का टार्गेट है जो कि 20 परसेंट से कम लोसेज रखे जाएं और उसमें जो फाइदा होगा और अल का और जो इसी का जो एक नतीजह होगा कि मौर पावर अवेलिबल कंजूमर को होगी ये एक था का स्मार्ट मीटर क्यों लगाया जारहा है डिजिटल मीटर से स्मार्ट मीटर खिर्थ जाने का क्या रीजन है उसका ये एक लैरिफिकेशन है और ये सब जगे पूरे भारत में किया जा रहा है UP, बिहार, राजस्तान, हरियाना या सभी जगे पे smart meter लगाय जा रहे कुछ state में complete कर दी है कुछ state अभी तक under process में उसी के part में जम्मू कस्मीर भी है जम्मू के अंदर 1,83,000 के लगब मीटर लगाय जाने थी और smart meter की परकिया आपको पता है आज एक महीने पहले आभी शुरू नहीं हुई है ये पोने दो साल से smart meter लग रहे है और उसमें 80% तक complete कर भी दिया गया है और उसमें different different जहां जहां smart meter लग चुके हैं उनसे भी आप बात करेंगे दिसमार्ट मीटर प्रोफर तरीके से काम कर रहा है